इसी के वज़स से अगर कोई काम रुपता ही चला जाता है तो लोग उसे पनोती कहने लगते हैं अरे आज हम लोगों की जूस की फैक्टरी का माल ट्रक में लद कर शेहर जा रहा है डिलीवरी होते ही पेमेंट भी आ जाएगी लाग हो रुपय का माल है लेकिन थोड़ी ही देर में रितु का पती दोहरता हुआता है पिताजी पिताजी वो जूस से बरा ट्रक पलट गया सारो जूस पास की नाली में बह गया ये भगवान तेरी शादी के बार ये पहली बार ऐसा हुआ है मैं तो बोल ही रहा था कि इस लड़की की कुंडली बन वालो देखा आए दिन नुकसान बिचारी रितु पर्टे के पीछे से ससुर की बात सुन रही थी लेकिन करती भी तो क्या कहती भी तो क्या अरे रितु क्यों दास होती हो मुझे भरोसा है तुम ही मेरे घर की लक्ष्मी हो अरे मेरे पैर में चोड लग गई है रितु सरा चल डाक्टर को दिखाते है रितु सास के साथ डाक्टर की घर जाही रही होती है कि उसका पैर भस जाता है और वो सास पर गिर जाती है हाई रे, पहले सी पैट उठाता, अब उपर से देरे, उपर गिर गई, मगवार, उठा ले मुझे पकवार, कोई उठाउ तो मुझे, आहाँ सासुमा, लाइए हाती जी, यहाँ बैठिये, मैं पानी लिख राती हूँ, हाई रे, आप तो डाक्टर भी चला गया होगा, अरे इस लड़की के कारण पता नहीं, मैं अपने बैरों पर गड़ी भी हो पाऊंगी कि नहीं, मा, बहुत घबराट हो रही है, कल मेरी अपने खुद की फैक्टरी शुरू होने वाली है, पता नहीं कैसा रहेगा मेरे लिए बिसनस, आरे क्यों नहीं पेटा, अच्छा होगा, इतनी लगन और महनत जो की है तुने, पस तेरी बीवी का मन हुस आया ना पड़े, आरे जब से आई है, कुछ ना कुछ मन हुस होता ही चला जा रहा है, कैसी बात करी हो मा, एक तो वो अपना घर परिवार छोड़ कर हमारे लिए यहां आई है, और तुमों की फैर, दिन बेटते हैं और एक दिन, निकल इस घर से, मैं कहती हूँ निकल, जब से यह लड़की मेरा घर की बहु बनी है, हर जगा घाटा, हर जगा नुकसान, कभी सास का पैर तूट रहा है, तो कभी जूस का ट्रक ही गिर जा रहा है, अर अब तो हादी ही हो गई, मेरे बेटे का इतना भारी एक्सिडेंट की वो को ममे चला गया, वो तो शुक्र है कि जान बज़ गई, नाई अब तो रीतू को भी लगने लगता है, कि वो मनहूस है, वो चुपचाप घर छोड़कर निकल जाती है, चलते चलते रीतू एक जंगल में जूपड़ी में पहुच जाती है, जहां एक साधू तपस्या कर रहे होते हैं, आगए बेटी, क्यों परिशान होती है, ये तो जीवन का नियव है, इंसान हमेशा नकारात्मक चीजों को ही सुनता, देखता और समझता है, किसी के अच्छाई उसे नजर ही नहीं आती, आपने मुझे बेटी कहा है, तो शरण भी दे दीजे बापा, मैं आपका सारा काम कर दिया करूँगी, बस आपकी जीवन में मेरे जैसी बेटी की वज़े से कुछ बुरा ना हो, सादू आख बन करके मुस्कुराता है, और रितू उनके घर की बेटी बन जाती है, पिता जी, भोजन तयार है, आकर खा लीजिए, बेटा, जो भोजन तुने बनाया है, उसमें साप का जहर है, वो खाकर मैं मर सकता हूँ, नहीं नहीं पिता जी, खाना तुम मैंने अपनी आखों की सामने बनाया है, यहां तो कोई साप आया ही नहीं, ठीक है, फिर ला मैं खा लेता हूँ, साधू खाना खाने जाता ही है कि खाना रितु के हाथ से गिर जाता है और वो खाना बिल्ली खा जाती है बिल्ली उस खाने को खाती ही मर जाती है नहीं पिता जी मैंने खाने में जहर नहीं मिलाया मुझे इस बात का पता नहीं पिता जी बै ये बाद जानता हूँ, खाने में जहर का मिलना और इस खाने का गिरना, ये तो पहले से ही तै था, इसमें तुमने कुछ नहीं किया है बेटी रितु समझ नहीं पाती कि क्या हो रहा है वो रोने लगती है और सादु को अपनी सारी कहानी सुना देती है कि कैसे उसके ससुराल वालों ने उसे पनूती मान लिया था सादु मुस्करा कर कहता है बेटे, क्या चाहती हो तुम? क्या तुम जीवन भर यहां रहना चाहती हो या फिर अपने ससुराल जाना चाहती हो? पिता जी, मैं ससुराल जाना चाहती हो क्योंकि वहाँ मेरी जरूरत है मैं चाहती हो कि मेरे ससुराल वाले मुझे पनूती यानि कि मन्होस ना समझे उन लोगों को पता चले कि मैं उन लोगों का फ़ला ही चाहती हूँ ठीख है पेटा ऐसा ही होगा तो कल मेरे साथ चलना दोनों अगले दिन रिटो के ससुराल जाते हैं जहां सादू के साथ रिटो को देख कर सास कहती है अरे वाहरे करम चली, हम लोगों के घर में तूफान लाकर चैन ना मिला तुझे, जब जादू टोटका करने के लिए ये बाबा बाबा बुला किर किसी को लेकर आई है, नाना माजी, ये तो मेरे धरम के पिता जी है, मुझे ससराल वापस छोड़ने आये है, ये तो बस पिता का धरम निभा रहे हैं, इने कुछ मत कहिए, वाजिवा, चार महिने बाद आज ही अपने पैरों पर खड़ा हुआ हूँ, और ये मन्हुस फिर से आ गई, इस बार के जान लेकी जाएगी, अरे मेरी भी सिर्फ टांग में फ्रेक्चर था, अब ये आ गई है तो पका टांग काट नहीं पड़ेगी, रे भगवान, पिशली बार तो जूस का पूरा ट्रक ही पलड गया था, इस बार तो पका फैक्टरी में ताला ही लग जाएगा, रीतु के नए साधु पिता सबकी बात गौर से सुन रहे थे, फिर वो बोल पड़ते हैं, मैं आप लोगों को कुछ जाता हूं, वो साथ में गोला लाये थे, उस गोला में वो सबको कुछ दिखाते हैं, वो दिन दिखाते हैं जब जूस से भरा ट्रक गिरता है, पास के कुछ जानवर उस गिरे जूस को पीते हैं, और वही मर जाते हैं, देखो, इस जूस में तुम्हारे फैक्टरी के डाला था अच्छा हुआ वो ट्रक गिरा वन्ना पूरा परिवार जीवन भर के लिए जेल में होता है भगवान तब तो न जाने कितने लोगों की माथ हो जाती इस जुज को पी कर शुक्र है भगवान का अनोनी से बचा लिया वो दिन देखते हैं जब पती का एकसिजेंट लेकिन रितू के करवा चौत के वरत के कारण वो बच जाता है वन्ना तुम रित्यू निश्चित्थी सभी रितू की तरफ देखते हैं बाबा मैं तो मनहोस नहीं हूँ शुक्रिया बाबा मेरे मन में जीवन भर का बोच रहता कि मैं इन लोगों की दुख्का करण तो नहीं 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 बेटा मनहोस तो इश्वर किसी को नहीं बनाता हर चीज का एक वक्त होता है और जो होना है वो तो होता ही है मुझे माफ कर दे बहु तू तो इस घर की लक्षमी है रक्षक भी है हम लोगों को माफ कर दे बेटा रितु को ससराल में छोड़ बाबा वापस चले जाते हैं